किए हैं, ठीक है, लीनियर इक्वेशंस के, उनमें ये एक अच्छा सवाल है। इवन इसके बाद हम लोग एक और करेंगे बैजुंग वाला, जो शायद तुम्हारे एट्थ स्टैंडर्ड में भी था, वो भी एक अच्छा सवाल है। देखो यहाँ पे बहुत कन्फ्यूजन क्रिएट होने वाला है, इसको ध्यान से पहले हम लोग पढ़ते हैं कि किस किस बारे में बातचीत हो रही है। इस क्वेश्चन में एक ए है, ठीक है, और उसके अलावा एक बी का, बी की बहन, एक सी है और एक खुद बी है और उसके बाद डी भी एक इसमें है, ठीक है। अब हमें सारी इक्वेशंस को ढंग से पढ़ना है और ढंग से पढ़ने के बाद हम लोगों को देखो डिसाइड करना है। पहले तो हमें एक्स लेना होगा, तो अभी मैं एक्स किसको लूँगी, ए की एज को, बी की एज को, या सी या फिर डी। तो ऐसे में ना आपको पूरा क्वेश्चन ठीक से पढ़ना है और ये पता लगाना है कि कौन सा एक ऐसा उसमें मतलब पर्सन है जो सभी के साथ आपको देखने को मिल रहा है। जैसे कि अगर मैं पहली कंडीशन देखूं, A is elder to B by five, तो यहाँ पे ए और बी के बीच में एक रिलेशनशिप है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से पढ़ते हैं ये वाले क्वेश्चन से, तो यहाँ से उसने क्या कहा है, ए's फादर, मतलब ए के फादर के बारे में बोल रहा है, तो छोड़ दो उसको, यानी कि इनडायरेक्टली बात किसके बारे में हो रही है, डी के बारे में। तो यहाँ डी से पढ़ना शुरू करते हैं। D is eight years older than twice the age of B, मतलब इस पूरी स्टेटमेंट में डी और बी के बीच में रिलेशनशिप है, ठीक है। डी कौन है, किसका पप्पा, कौन किसका बेटा, उससे मतलब नहीं है, रिलेशनशिप देखो डायरेक्ट। उसके बाद यहाँ पढ़ो B's sister सी, मतलब उसने सी को बारे में इंट्रोडक्शन दिया कि सी कौन है, बी की बहन है, तो वो भी हमारे कोई काम का नहीं है। सी की कंडीशन कहाँ से स्टार्ट हो रही है, सी की एज बी की एज से आधी है, तो यहाँ पे रिलेशनशिप सी और बी के बीच में। तो इनडायरेक्टली तीनों कंडीशंस में एक तुम्हें कॉमन पर्सन दिख रहा है, वो है बी। तो जो तुम्हें कॉमन दिख रहा है बस तुम्हें उसी की लेट ले लेते हैं यहाँ पे अपन एक्स, तो बस यहाँ पे आ जाएगा लेट B's एज, ये कितनी हो जाएगी, इक्वल टू एक्स ईयर्स, ठीक है, समझ रहे हो। अच्छा, अब अकॉर्डिंग टू फर्स्ट कंडीशन, पहली कंडीशन पढ़ते हैं। पहली कंडीशन ये कह रही है A is elder to B by five, यानी कि ए जो है वो बी से पाँच साल बड़ा है। तो ऐसे केस में अगर मुझे ए की एज लिखनी है तो ए की एज कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस फाइव ईयर्स, ये ऐसे है ना। अब उसके बाद ये सेकंड कंडीशन में आ जाओ। सेकंड कंडीशन में हमें सी की एज के बारे में पता चल जाएगा। तो सी की एज क्या बोली जा रही है, बी की एज के आधी है, तो बी की एज अगर एक्स है तो सी की हो जाएगी x by two years. Next condition में आ जाओ डी के बारे में। अच्छा, डी वाले में तुम्हें थोड़ी सी अच्छी इक्वेशन बनानी पड़ जाएगी। वो देखो क्या बोल रहा है, कि डी की प्रेजेंट एज, ध्यान से पढ़ना, डी की प्रेजेंट एज दी हुई है फोर्टी एट ईयर्स, किसी की एज नहीं दी थी बट डी की एज दी हुई है। तो अगर मान लेते हैं डी की एज दी हुई है तो फिर ये कंडीशन क्या है, ये भी तो कुछ बता रहा है। यस, तो कंडीशन के अकॉर्डिंग भी हम लोग निकाल सकते हैं उसकी एज, और एक वाली चीज़ हमें गिवन पार्ट भी है, तो गिवन पार्ट के हिसाब से डी की एज आती है फोर्टी एट ईयर्स, बट अगर मुझे कंडीशन बनाने को बोली जाए तो देखो कंडीशन हम कैसे बनाएंगे। D is eight year older, older मतलब वो बड़ा है आठ साल, किससे, twice the age of B, यानी कि अगर आप बी की एज का ट्वाइस करोगे और अगर उसमें एट ऐड करोगे तो तुम्हें किसकी एज मिलेगी, डी की। अब बताओ ये डी की जो एज है ये अलग-अलग तो हो नहीं सकती है ना, क्वेश्चन वही है। तो ऐसे में हम ये लिख सकते हैं कि forty eight equal to two x plus eight, तो देयरफॉर यहाँ से two x equal to forty, therefore x की वैल्यू यहाँ से आ गई ट्वेंटी। तो यानी कि एक्स की वैल्यू ट्वेंटी आ गई है, मतलब मुझे किसकी उम्र पता चल गई है, बी की उम्र पता चल गई। बी कितने साल का है, बीस साल का है। अब बी बीस साल का है, डी ऑलरेडी आपको दिया हुआ था, ए निकालना है, तो ए एक्स प्लस फाइव है, तो यानी कि बी से पाँच साल बड़ा, तो उसकी एज कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव ईयर्स। और जो तुम्हारा सी है, सी बी से आधा है, यानी कि ट्वेंटी बाई टू, यानी कि कितना ईयर्स, टेन ईयर्स, इस तरीके से, ठीक है। तो ये वाला सवाल एक अच्छा सवाल है अभी तक के जितने भी किए हुए सवालों में से, इसकी प्रैक्टिस हम लोग अच्छे से कर लेना, ठीक है।